हेगाईज वेलकम बैक टू टेक्साइरेट्स वन नीट साइरेट्स तो जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा कि डेस्क्टॉप मोड में यूट्यूब का डार्क मोड ओफिशली वर्क करता है लेकिन यह अपडेट अभी तक अंड्रोइड डिवाइस के लिए नहीं आया है तो आज मैं इस वीडियो में आपको यही बताऊँगा कि आप अपने अंड्रोइड डिवाइस में डार्क मोड को क करता है एंड्रोइड डिवाइस के लिए अन्रूटी डिवाइस के लिए आपको अलग से एक यूट्यूब एप को डाउंडोड करना पड़ेगा जिसकी हेल्प से आप डार्क यूट्यूब का एक्सपीरेंस ले सकते हैं लेकिन अगर आपके बास रूटी डिवाइस है तो आप वहाँ से जाके उसे डाउंडोड कर सकते हैं इस एप को डाउंडोड करने के बाद इसमें आपको सूपर स्वी परमिशन को अलाओ कर देना है उसके बाद आपको इस एप में टॉप पर थ्री डॉट मीनु ऑप्शन मिलेगा उस पर आपको टैब करना है एंदन यहां आपको स्लेक्ट करना है शो सिस्टम एप्स उसके बाद आपको यूट्यूब एप को सर्च करना है एंदन यहां पर डिफरेंट आपस दिये गए आपको इनमें से यूट्यूब डॉट एक्सेमल टैब को स्लेक्ट कर लेना है आप स्क्रीन पर दो लाइन्स देख सकते हैं अगर इस टाप की दोरे लाइन्स यूट्यूब डॉट एकसिमल फाइल में अविलेबल हैं अगर उनकी वैल्यू को पृल्स है तो आपको वैल्यू को त्रू कर देना है अगर यह यहां पर नहीं है तो हमें इस दोरे लाइन्स को एड़् करना पड़ेगा तो उसके लिए आपको इस addition symbol पर tap करना है and then boolean select करना है and अब आपको इन दोनो लाइन को बारी बारी से add करना है और इस value को true ही रखना है and दोनो लाइन से add करने के बाद आप scroll down करके check कर सकते हैं कि ये दोनो लाइन से add हो चुकी है या नहीं and उनकी value true होनी चाहिए and then उसके बाद आपको YouTube app को अपने recent apps में से close कर देना है and then again आपको YouTube app को open करना है तो अब आप देख सकते हैं कि YouTube app डार्क mode में work कर रहा है तो अगर आपके बास rooted device है and आप डार्क mode को use करना चाहते है तो आप इन steps को follow करके डार्क mode को enable कर सकते है and अगर आप दुबारा से डार्क mode को off करना चाहते है तो जाकर उन दोनों लाइन को delete कर दे and उसके बाद YouTube app में से डार्क mode remove हो जाएगा तो अब बात करते हैं कि नोन रूटी डवाइसे में डार्क mode को कैसे use करें तो इसके लिए आपको दो apps को download करना पड़ेगा जिनका लिंक आपको description में मिल जाएगा फस्ट है YouTube dark app and second है Micro G है वो app open नहीं होगा यह सिर्फ एक plugin की तरह काम करता है तो दोनों app install करने के बाद जैसे ही आप new YouTube app को open करेंगे तो आप देख सकते हैं कि यह YouTube fully dark mode में है तो अब आप अपने known rooty device पर भी YouTube dark mode का experience ले सकते हैं and इस extra YouTube app में आप अपनी वीडियो को background में भी play कर सकते हैं तो यह भी बहुत अच्छा feature है तो बस मैंने आपको दोनों method बता दी हैं जो method आपको suit करें आप उसे use कर सकते हैं तो बस आच के लिए अगर आपको यह वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को like करें share करें एपने friends के साथ and taxate channel को subscribe करें क्यूंकि और भी वीडियो आने वाली हैं मैं consistently वीडियो अप्लोड नहीं करता लेकिन फिर भी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हैं तो इस चैनल को subscribe करें